Solving any problem is related to this single factor, है न, यानि कि बुद्धी में अगर आप बात करें mathematical calculation की, या बात करें poetry analysis की, या बात करें descriptive historical knowledge की, ये सारी चीजे पॉसिबल हैं इस एक single factor से, ये सिर्धान था, किसका बिनेका, हाँ, गुड़ाफटन। ये सिर्धान था, बिनेका, और इस सिर्धान में जो सबसे महत्पूर्ण रोल रहा, वो था, एक associationist का, एक associationist का, जब आप John Stuart Mill की बात करते हैं, यानि, मैं दो तीन नाम बताता हूँ आपको, एक थे JS Mill, एक थे, जॉन लॉक, इसके अलावा, टॉमस पेन, ये वो थिंकर्स थे, जो कि, फिलासोफ़कली, पॉलिटिकली, और कहीं कहीं, एजुकेशन के छेत्र में, बहुत महत्पूर्ण हैं, अब जॉन लॉक को आप पढ़ते हैं, जब आप टैबूला रासा का थोट पढ़ते हैं, और JS Mill को आप पढ़ते हैं, जब आप, जब आप, बेसिकली, इंटेलिजेंस वगेरा की जब आप बात कर रहे होते हैं, कौन से लॉज की यहां पर जरुरत होती हैं, आसेशेशनिस्ट का मतलब क्या होता है, जोड़ना, कई बार आप सोचते हैं कि यह जो टैबूला रासा देने वाले बैकती थे, क्या वो बहेवरिस्ट थे, पर बहेवरिस्म तो बाद में आया, तो वो बहेवरिस्ट तो हो नह सकते हैं, नहीं थे, फिर क्या वो इस्ट्रक्शलिस्ट थे, पर स्ट्रक्शलिजब भी बाद में आया, फिर वो थे कॉँ, वो थे एसोसीएशनिस्ट, यानि जो कि जोड़ करके चीजों को समझने में विस्वास रखते थे, उनका मानना था, ठीचिजे एक डूसरे से जु बोड़ा जाता है कहीं ना कहीं जॉन स्टुवर्ट मिल के जो थोड़ था या फिर आपने चार कोट और जोसेफ प्रायर को तो पढ़ा ही होगा जब हम फ्रॉइड पढ़ते हैं तब उस दोरा है ना इसी तरीके से आपने ग्रैंबिल स्टैनले हौल फ्रॉइड या गाल गुस्ता और योंग ऐसी यह सब उस टाइन के जाने माने साइकोलोजिस्ट और फिलोसोफर्स हैं इसके अलावा आपने प्याजे आपको पता है एल्फरेट बिने के साथ 1922 में स्टैनफोर्ड युनिवरस्टी में बहुत समय तक उनकी लैब में इंटेलिजन्स पे काम किया था प्याजे ने थी तो प्याजे वस आल्सो टॉकिंग एंट लर्निंग विद बिने ऑपरेशन ओफ इंटेलिजन्स की तो गिलफर्ड भी करता है गिलफर्ड का जो थोट है वो बाद का है हम यहाँ पे ऑपरेशन ओफ इंटेलिजन्स की बाद बहुत सुरुवात में कर रहे हैं जहाँ पे कि हम यह धोंड ही रहे थी कि हम इंटेलिजन्स को डिफाइन ही कैसे करें क्योंकि अभी तक इंटेलिजन्स को डिफाइन ही नहीं किया गया था, तो इसकी definition देने के लिए, सब लोग जद्दो जहद में थे, और जद्दो जहद एक और भी थी, वो ये थी कि how to define something which is not there yet, अगर मैं बात करों कालोस्ताव योंग की, या फिर मैं बात करों फ्रॉइड की, तो उन्होंने personality के बहुत सारे पक्षों को study किया इसी दौरान cognition पे नजर डाली पे आजे ने, लेकिन ये सब अपनी चीजों को define करने के लिए, कहीं न कहीं एक factor से प्रभावित थे, वो factor क्या था, कि एक वैक्ति अगर एक समस्या के अंदर है, तो वो समस्या का जो समधान करता है, या वो समस्या को किस तरीके से देखता है इसी से निर्धारन होता है, उसके वैक्ति पका और उसके आगे वो किस तरीके से काम कर पाएगा, and that is the operations of intelligence, अब इस पे काम कर रहे थे Alfred Binet, और Alfred Binet ने इन सभी लोगों के चिंतन को देखा, और कहीं न कहीं वो इनको study कर रहे थे, इस study के दौरान 1899 पे, यानि इस से सपहले, Binet became member of the free society for psychological study of child, हुआ ये कि France के अंदर एक कानून आया, French education में एक परिवर्तन आया, और वो कानून था, जिसमें की mandatory कर दिया, जो बच्चे 6 से 14 वर्ष के आई हुके थे, समझ रहे हैं, हमारे यहां पे 2001 में आया था ये कानून, France में ये कानून आया, 1899 में, to attend school, ये 6 से 14 वर्ष के आई हुके सभी बच्चों को school attend करना जरूरी है, बिने और दूसरे बहुत सारे लोग थे, जो की इस commission में appoint किये गए, जिसे कह दे थे, अब commission for the retarded, commission for the retarded, retarded यानि जो वेक्ती सोचने समझने योगे नहीं है, यानि कि disabled के लिए, The question became, what should be the test given to the children thought to possibly have learning disability that might place them in a special classroom? Problem ये थी, कि ऐसा कौन सा test develop किया जाए, जो test ये prepare कर दे, ये finalize कर दे, कि ये जो बच्चा है, ये इस classroom में नहीं बैठेगा, बल्कि इसके लिए special classroom होना चाहिए. 6-14 वर्स के सारे बच्चे बैठेंगे स्कूल के अंदर, लेकिन हर बच्चे का level तो बराबर नहीं है, अब इन सामान में बच्चों के साथ में, अब सामान में बच्चा बैठ करके पढ़ नहीं सकता, ऐसा कौन सा test बनाएं, जिसके कारण की वो जो commission for retarded है, तो ये जो retarded ब problem, make it his problem, to establish the differences that separate to the normal children from abnormal and to be measure such differences, और experimental de-intelligence, ये सबसे पहला सुरवाती वर्क था, जिसे कहते हैं, experimental study of intelligence, ये वो book है, he used to describe his methods and it was, cause, method क्या था, method क्या था, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक book लिखी, जिसके अंदर उन्होंने वो method बताया, जिस method का इस्तिमाल किया गया, किस तरीके से हम retarded student को अलग करेंगे, और उसकी studies को differentiate करेंगे, तो basically अगर आप देखें, कि intelligence test की जो शुरुवात हुई, और intelligence test को जो बनाया गया, वो सामान्य से, अब सामान्य बच्चे को अलग-अलग करने के लिए बनाया गया, यह जो फ्रांस की जो education थी, उसमें जो 6-14 वर्ष की जो आयू का जो नियम लाया गया, भारत से लगबग 102 साल पहले, उसके कारण ऐसा हुआ, बिने एक change लाना चाहते थे, वो इस society में हर बच्चे को मौका देना चाहते थे, किस चीज का, सही education का, और वो सही education क्या है, यह कैसे पता लगीगा, क्योंकि हर बच्चे के लिए उसी कख्षा की एक ही education तो सही education हो नहीं सकती, यहां से सुरुवात हुई, वो कस्मकश जिसमें की बिने को study करना था, how to differentiate, अब पहले तो यह समझ लेना ज़रूरी है कि बिने फ्रांस में थे, फ्रांस ने उन्होंने neurological research में participate किया, उस दौरान उन्होंने J.S. Mill, या चारकोट, प्राय, या फिर फ्रॉइड जैसे लोगों को भी पढ़ा, psychology का अध्धन किया, national library ने, उनकी तयारी हुई associationism, और कही न कहीं psycho analysis, जिस तरीके से काम कर रहे थी, या नि personality के दाइरे को समझने की कोशिस की गए, इसी दौरान, फ्रांस में एक परिवर्तन होता है, जिसमें की ये लाया जाता है, कि 6-14 वर्स के बच्चों को school जाना ज़रूरी है, लेकि 6-14 वर्स के जब बच्चे जाते हैं, तो उस ये देखना है, कि how to differentiate those students, जिनके लिए special education की ज़रूरत है, intelligence test के roots में, intelligence test की जड़ में जो है, वो है special education की दरकार, ये यहां तक हमारा उद्देश ये था समझने का, ठीक हैं, अब जब ये किया गया, इसी का result निकला, बिने, साइमल, स्केल, Alfred Binet और Theodore Simon, इन दोनों ने साथ में एक research में पाटिसिपेट किया, comprised a variety of, variety of tasks representative of typical children's ability at various ages, जो इन्होंने धून्धा, ये काम चालू हुआ, उनने सौ, चार में, और उनने सौ, साथ में इसका outcome आया, और वो सा outcome था, mental age, right? So, इन्होंने कहा, जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल, अब यहाँ से start होता है, कि जो mental age है, वही एक criteria होना चाहिए, देखने का, मतलब, इसका मतलब क्या है? एक बच्चा है, 14 साल का, और दूसरा बच्चा है, 11 साल का, दोनों एक ही कख्षा में बैठे हुए है, क्या ये सही है? नहीं है, एक बच्चा है, 11 साल का, दूसरा है, 11 साल का, दोनों एक ही कख्षा में बैठे वे हैं, लेकिन दोनों का मानसिक स्तर सही एक नहीं है, क्या ये सही है? इसके लिए उन्होंने कहा कि हमारा जो आधार भूत तत्व होना चाहिए, वो होना चाहिए mental age, क्योंकि स्कूल में हम क्या कर रहे हैं? हम मांसिक क्रियकलाब कर रहे हैं हम मांसिक यानि mental activity कर रहे हैं तो मांसिक क्रियकलाब कर रहे हैं इसलिए जो आधार भूत तत्व होना चाहिए जिसके द्वारा education same class में दी जाए तो same class, class यानि work एक work एक mental age के आधार पर होना चाहिए rather chronical age पर यह था concept जिसको दिया गया Consisted of 30 tasks of increasing difficulty अलग-अलग increasing difficulty के आधार पे इस test के अंदर 30 tasks रखे गए कितने याद रखेगा सुर्वाती जो intelligence test था उसमें 30 tasks थे Compare children's mental ability relative to those of their normal peers जो की compare करती थी जो compare करती थी जो तुलना करती थी लोगों की जो लोगों की जो intelligence है वो उनके peer यानि उनकी class में जो दूसरी लोग थे उनसे compare करके और intelligence का अंदाद लगाया जाता था इसमें थे क्या? इसमें थे picture naming rhythm production, weight ordering, question answering, word destination यानि कि define कीजिए, सब्द से picture को पहचानिए rhythm को पहचानिए, music के sound को और वजन को पहचानिए ऐसे कुछ basic चीज़ें थी जिनसे की ये देखा जाता था कि ये student typically इस class को belong करता है यानि सामाने रूप से और कोई दूसरा student है वो typically इस group में नहीं आता है इसको define करने के लिए जो typical measurement रखा गया यानि कि सामाने रूप से जो measurement रखा गया वो था mental age और इसी के द्वारा एक mental age के आधार पर एक scoring तैयार की लिए पर problem क्या थी problem ये थी कि ये तो मुझे पता है कि मेरा बच्चा आज से 7 साल पहले पैदा हुआ था तो मेरा बच्चा जो है वो है 7 years का पर ये मैं कैसे कह सकता हूँ क्योंकि इसका इसका धिमाग यानि कि इसका brain and mind यानि कि इसकी mental age इसकी chronical age से different कैसे है और जो आप कह रहे हो उसकी विस्वस्वस्वियता यानि reliability क्या है उसकी reliability क्या है नॉर्मल, superior, very superior और genius आधार क्या रखा आपने इन सबका आधार रखा आपने mental age और mental age आपने निकाल दी कैसे तो उसी particular class ने आपने एक test दे दिया और उस test को compare करवा दिया क्या ऐसा हो सकता है कि केवल इस एक comparison से उस class के comparison से आप किसी की mental age निरधारित कर दें कि ये plus है ये minus है और फिर उसको categorize कर दें फिर उसकी scaling करें लेकिन ये जो IQ test जो बाद के बताते हैं ये सब क्यों आए ये सब इसलिए आए because mental age was challenged because mental age was challenged right so basically अगर हम ये पढ़ें कि IQ का funda किस ने दिया था और उसमें अगर हम ये कहने लगें कि ये दिया था सबसे पहले पियाज इसने बिने ने तो ये गलत होगा क्यों गलत होगा क्योंकि first measurable IQ test to categorize the normal and special student जब दिया गया ये जो पहला measurable IQ test था वो ultimately जाच क्या कर रहा था वो mental age की जाच कर रहा था क्या कर रहा था mental age की जाच कर रहा था बहुत सारे इसमें amendation हुए क्या हुए अमेंडेशन जिसके बाद में ये जिसके बाद में ये Stanford Binet test बना for IQ and that is the reason हम ये कहते हैं that Alfred Binet was the first one जिसने की IQ test दिया मतलब जो सुरवाती test था वो सिर्फ mental age को देखता था वो IQ की test नहीं करता था इसी लिए इसको challenge दिया जाना था ये घटनाए हैं सारे की सारे 1907 से लेकरके और 1911 के मध्य की test कैसा होता था 1908 में Binet और Simon ने जो intelligence scale बनाया showing three pairs of pictures about which the tested child was asked which of these two faces is the prettier prettier सोचो ये पूछा जा रहा है इन में से कौन से दो face सुन्दर है ये पूछा जा इन में से कौन से दो face सुन्दर है faces दिख रहे हैं आपको क्या ये intelligence है is this intelligence सुरुवाती टेस्ट थे तो कुछ तो रिफाइं करना ही था कुछ तो तरीका होना ही था तो ये वो सुरुवाती तरीके थे जिनको मैंने क्या कहा बहुत ज्यादा change किया गया तो आप इसको challenge मत कीजिए क्योंकि इसको बहुत बार already challenge किया गया जिसके बाद नई टेस्ट बन गए और इसी लिए तो 1922-24 में बहुत सारे वर्जन्स निकाले गए इस टेस्ट के है ना और दे प्राक्टिकल यूज आफ डिटर्माइनिंग एजुकेशनल प्लेस्मेंट दे स्कोर ऑन दी बिने साइमन स्केल वोड रिवील दे चाइल्ड्स मेंटल इज यही था concern कि actual में यह जो टेस्ट थे यह IQ क्यू में क्या होता है क्यू का मतलब हुआ कोशेंट कोशेंट मतलब कि वो होगा एक statistical और reliable measurement और यह statistical और reliable measurement IQ टेस्ट नहीं था क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ क्या निकाल रहा था mental age निकाल रहा था क्योंकि इस picture को दिखा करके आप यह देख सकते हैं कि क्या age के according काम कर रहा है वो किसमे था एक class को ही comparison किया जा रहा था क्योंकि इस्मेस